तो बहुत ही जल्द देखिए AYODHYA पर फैसला आने वाला है। AYODHYA मामले को लेकर पुलिस की चौकसी अब पूरी तरह से बढ़ती हुई दिख रही है। पुलिस ने फ्लैग मार्च निकालकर लोगों से शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील भी की और ये चार जगह की अलग अलग तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर देखिए फ्लैग मार्च, पैदल मार्च, फर्रुखाबाद की तस्वीर, संभल की, वाराणसी की और हरदोई की तस्वीर है, जहां पर पुलिस लगातार बैठकें भी कर रही है, हर संगठन के नेताओं से मुलाकात भी की जा रही है, जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, जो लोग हैं, जो आम जनता है, उनसे भी अपील की जा रही है कि वो शांति व्यवस्था को बनाए रखने में अपना सहयोग दें। और पुलिस की देखिए आधी रात को जिस तरह से ये चौकसी देखी जा रही है, उससे पता चलता है कि प्रशासन कितनी तरह और कितनी तेजी के साथ इस पूरे मामले में चौकसी दिखाते हुए और सतर्कता बरतते हुए नजर आ रहा है। RAM MANDIR के फैसले को लेकर Lucknow पुलिस ने राजधानी में जगह-जगह पोस्टर लगाए हैं। पुलिस ने कोर्ट के फैसले का सम्मान करने की भी अपील की, साथ ही कहा कि किसी भी प्रकार की अफवाहों को ना उन पर ध्यान दें और ना ही उनको फैलने में बढ़ावा दें।
AYODHYA में RAM MANDIR और BABRI MASJID के विवाद की सुनवाई पूरी हो चुकी है और फैसला जल्द आने वाला है। तमाम स्थानों पे पुलिस ने जो है वो सतर्कता बरतनी अभी से शुरू कर दी है, क्योंकि RAM MANDIR का फैसला आने वाला है। Lucknow के विभिन्न क्षेत्र में इंस्पेक्टर, क्षेत्राधिकारियों ने इस तरह के पोस्टर चिपकाए हैं। आप साफ तौर पर देख सकते हैं, जिसमें Lucknow के लोगों से इस बात की अपील की गई है कि उच्चतम न्यायालय का यानी राम जन्मभूमि का फैसला आने वाला है और ऐसे में किसी भी तरह की अफवाहों पर ध्यान न दें और सर्वोच्च न्यायालय का जो भी फैसला हो उसको पूरी तरह से सब लोग मानें और किसी तरह का भ्रम न फैलाएं और ना ही अफवाहों पर ध्यान दें। इसी तरह से की कार्रवाई के लिए जो है वो पुलिस ने साफ तौर पर लिखा हुआ है कि अगर कोई अफवाह फैलाता है या सामाजिक रूप से हिंसा पैदा करता है तो उसके खिलाफ एनएसए तक की कार्रवाई की जाएगी। आप देख सकते हैं कि ये सारी चीज़ें पुलिस ने यहाँ पे लिखी हुई हैं और तमाम धाराओं को भी लिखा हुआ है कि किसी भी तरह की कोई भी धारा जो है वो लगाई जा सकती है। अगर किसी तरह ने किसने किसी ने अफवाह फैलाने का काम किया या BABRI MASJID से जुड़े लोगों में न्यायालय के फैसले के खिलाफ कोई विरोध उत्पन्न हुआ तो कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। कैमरामैन अरशद के साथ सीमा नकवी, BHARat SAMACHar, Lucknow.
RAM MANDIR फैसले को लेकर पुलिस प्रशासन हाई अलर्ट पर है।